हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है फ्रेंड्स। हम अभी तक यूजेस और हमारे जो टेंस थे एक्टिव एंड पैसिव वाइज थे फ्रेंड्स, हमने वो सब कंप्लीट कर लिया था फ्रेंड्स। आज की वीडियो में हम हमारे समझेंगे फ्रेंड्स, हमारा जो daily life में यूज़ होता है फ्रेंड्स, जो यूजेस है वो है Ab Jo Hai So Hai. ठीक है फ्रेंड्स, Ab Jo Hai So Hai क्या करते हैं हम अपने daily life में अक्सर यूज़ करते रहते हैं। जैसे क्या है हमारा जो एग्जाम्पल्स है, जैसे कि जाने दो, अब जो है सो है, मतलब क्या कि कोई भी चीज़ हो चुका है, अब जो हो चुका है वो हो चुका है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसी से रिलेटेड हमारे जो एग्जाम्पल्स है फ्रेंड्स, उसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे वही आज हम समझेंगे फ्रेंड्स। ठीक है, तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमारा रहेगा जो है Ab Jo Hai So Hai, इसका जो इंग्लिश वर्ड होता है फ्रेंड्स एक बार हम उसको समझेंगे। ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, Ab Jo Hai So Hai मतलब क्या, it is what it is. ठीक है, it is what it is. ठीक है friends, it is what it is मतलब क्या कि अब जो है सो है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे जो एग्जाम्पल से देखते हैं, सबसे पहले क्या है हमारा, जाने दो, अब जो है सो है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या होगा, जाने दो, सबसे पहले हम इसको लिखेंगे, हमारा क्या है सबसे पहले जाने दो, तो जाने दो मतलब लीव it, मतलब क्या है रहने दो या फिर जाने दो, लीव it. ठीक है, कॉमा है तो कॉमा करेंगे, उसके बाद अब जो है सो है, तो क्या है यहाँ पे it is, it is what it is. ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या हो गया हमारा, जो हमारे एग्जाम्पल्स है फ्रेंड्स सेम इसी प्रकार से हम हर एक एग्जाम्पल्स को लगाएंगे, इसी से रिलेटेड हमारा अगर यूजेस रहेगा तो। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। हमें क्या रहता है कि हम सेंटेंस तो बोलना तो चाहते हैं पर यूजेस के लैक ऑफ this uses हमें पता नहीं रहता, लैक ऑफ नॉलेज कि हमें बोलना कैसे है, इसलिए हम नहीं बोल पाते फ्रेंड्स। तो उसी के साथ मैं लेके आया हूँ फ्रेंड्स हमारा जो एग्जाम्पल्स है, जो यूजेस है उसी को। ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, जाने दो, अब जो है सो है, तो किसी को भी हम बोल सकते हैं किसी बात के लिए कि लीव it, उसके बाद it is what it is. ठीक है फ्रेंड्स, I hope कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स हमारा क्या है, जो है सो है, अब कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, यहाँ पे क्या है, जो है सो है। ठीक है, जो है सो है, तो यहाँ पे क्या होगा फ्रेंड्स, दो चीजें हैं, अब कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, अब कुछ नहीं हो सकता, उसके बाद जो है सो है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले हमारा क्या होगा, जो हमने यहाँ पे लिखा है इसको हम क्या करेंगे, जो है सो है बाद में कर देंगे। ठीक है, ये हमारा जो सेंटेंस है इसको हम पहले करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे क्या है, अब कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं हो सकता मतलब नथिंग can be done. ठीक है, अब का नाउ, अब कुछ नहीं हो सकता मतलब क्या, nothing can be done now, उसके बाद कॉमा, फिर उसके बाद हमारा क्या रहेगा, जो है सो है, तो it is what it is. ठीक है, It is what it is, ठीक है। अब कुछ नहीं हो सकता, जो है सो है। तो इसका हिंदी जस्ट उसका उल्टा रहता है फ्रेंड्स किसी भी सेंटेंस का, कि जो है सो है, अब कुछ नहीं हो सकता, ठीक है फ्रेंड्स। <coughs> तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा फ्रेंड्स। आइए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। इसमें क्या है, तुम्हें पहले सोचना चाहिए था, ठीक है। दो चीज़ें हैं, दो वाक्य हैं फ्रेंड्स। तुम्हें पहले सोचना चाहिए था, अब जो है सो है। जैसे मान लीजिए कोई किसी में कुछ गलती कर देता है या फिर कोई किसी को कुछ बोल देता है, तो उसमें क्या होता है कि ठीक है जाने दीजिए, मतलब कि तुम्हें पहले सोचना चाहिए था, अब जो है सो है फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, सोचना चाहिए था तो यू शुड, ठीक है, सोचना चाहिए था तो शुड हैव. आई होप कि आपको समझ में आता होगा फ्रेंड्स। सेंटेंस जो है हमारा, तुम्हें पहले सोचना चाहिए था, यू शुड हैव थॉट, ठीक है। हैव आया है तो थॉट लगेगा ही, पहले का before, you should have thought before, उसके बाद कॉमा, उसके बाद अब जो है सो है, तो it is what, it is what it is, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा फ्रेंड्स। अब जो है सो है को किसी भी हम जब लगाएंगे, किसी भी सेंटेंस का जो यूज़ करेंगे वो इसी प्रकार से लगेगा फ्रेंड्स, ठीक है। आइए नेक्स्ट देखते हैं। तो आइए फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। जैसे कि है अब पछताने से क्या फ़ायदा, अब जो है सो है। जैसे भी फ्रेंड्स हम कोई भी काम कर लेते हैं उसमें हमें पछतावा होता है, तो उसमें जो सेंटेंस बोले जाते हैं फ्रेंड्स, हमारा जो यूजेस होता है, जैसे होता है कि अब पछताने से क्या फ़ायदा, अब जो है सो है। तो सबसे पहले यहाँ पे दो सेंटेंस है फ्रेंड्स, हमारा क्या है, अब पछताने से क्या फ़ायदा, उसके बाद अब जो है सो है। तो सबसे पहले हम इसका लिखेंगे क्या फ़ायदा मतलब क्या, तो सबसे पहले डब्ल्यू एस फैमिली आया है तो सबसे यहाँ पे पहले क्या लिख देंगे व्हाट, ठीक है। उसके बाद इज, क्योंकि क्या फ़ायदा है तो मतलब इज लगेगा, what is the use of, ठीक है, रिग्रेटिंग नाउ, मतलब क्या, रिग्रेटिंग मतलब फ़ायदा, तो what is the use of regretting now. फिर उसके बाद हमारा क्या रहेगा, अब जो है सो है, तो it is what it is, ठीक है फ्रेंड्स। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स, ठीक है। इसी प्रकार से हम जितने भी एग्जांपल्स रहेंगे फ्रेंड्स हम उसको इजीली लगाएंगे। हमारा नेक्स्ट एग्जांपल क्या है फ्रेंड्स कि मुझे यह फ़ोन नहीं पसंद है पर अब जो है सो है। तो इसका प्लीज़ आप कमेंट में बताइएगा हमके, सॉरी हमें, तो कि इसका क्या होगा फ्रेंड्स, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.